दोस्तों, केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती सीएसबीसी की ओर से बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए फटाफट आप सभी ऑफिशियल नोटिस देखिए। और आप देखिएगा दोस्तों तो एक नहीं दो दो नोटिस जारी हुआ है। तो चलिए दोनों नोटिस को आप अच्छे से देखिए और सभी चीज़ों के बारे में अच्छे से समझ लीजिए। अभी दोस्तों आप सभी जम के तैयारी इसलिए कर रहे हैं कि सिलेक्शन होना चाहिए, फाइनल सिलेक्शन तक पहुंचना है। और देखिएगा तो एक भी गलती कुछ हो जाता और आप बाहर हो जाइएगा तो फिर ऐसी तैयारी का मतलब क्या है? आप इतने मेहनत से तैयारी कर रहे हैं, दिन रात एक करके चाहते हैं पुलिस बनना, और एक गलती के कारण से अगर सपना अधूरा रह जाएगा तो फिर तैयारी का कोई मतलब नहीं रह जाता है। तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में आप अच्छे से देखिए और समझ लीजिए। तो यहाँ से आप नोटिस देखने के लिए आपको सी एस बी सी का ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। और आप सभी दोस्तों ये बताइए कि आप में से कौन-कौन अभी आप देखिएगा तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से बिहार एसएससी इंटर लेवल की भर्ती आई है, तो आप में से कौन-कौन फॉर्म फिलअप किए और कौन-कौन तैयारी कर रहे हैं सीरियस रूप से, फटाफट कमेंट करके बताइए। और देखिएगा तो इंटर लेवल से संबंधित भी हम आप लोगों को तैयारी करवाने वाले हैं, उसका प्रैक्टिस सेट सभी चीज़ें प्रोवाइड करवाने वाले हैं। तो अगर आप सभी फॉर्म भरे हैं तो अधिक से अधिक कमेंट करके बताइए। तो चलिए दोस्तों यहाँ से सबसे पहले तो आप नोटिस देखिए। ये जो नोटिस देखिएगा, अब आपके दिमाग में आएगा कि यहाँ पर देखिए आप जितने भी अभ्यर्थी हैं, चाहे आप इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे से संबंधित है या भी देखिएगा तो बिहार पुलिस में और दूसरी भी भर्ती आ रही है जिसमें चौबीस हज़ार सीट क्रिएट किया गया है। और इसमें से दोस्तों लगभग बीस हज़ार जो सीट है बिहार पुलिस कांस्टेबल का ही रहने वाला है। तो देखिए एक जो नियम होता है ना, ये सभी भर्ती पर लागू होता है। सी एस बी सी से संबंधित जितने भी तरह की बहाली है सभी पर ये नोटिस सब कुछ लागू होगा। और आपको सब चीज़ पहले से पता रहेगा तो फिर आपके साथ ये प्रॉब्लम नहीं होगा। आप समय रहते जो भी कमी है उसमें सुधार कर लीजिएगा, फिर आपको दिक्कत नहीं होगा। तो अच्छे से आप सभी चीज़ों के बारे में देख लीजिए। तो यहाँ पर आप देखिएगा कार्यालय आदेश है केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती का। और यहाँ पर आप देखिएगा तो आवश्यक सूचना है, विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार बाईस। तो देखिए सी एस बी सी में क्या है दोस्तों पैटर्न का, आप फॉर्म भरते समय जो भी डिटेल्स देते हैं उस डिटेल्स को सही मानते हुए एडमिट कार्ड आपका जारी किया जाता है। फिर आपका एडमिट कार्ड आ जाता है तो सोचते हैं कि कुछ भी गलती है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम दीजिएगा, लिखित परीक्षा का रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट आने के बाद होगा आपका फिजिकल टेस्ट, और जब आप फिजिकल देने जाइएगा तो उसी समय आपका होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि डीवी। फिजिकल के समय आपसे सभी डॉक्यूमेंट मंगवाया जाता है कि आपको सभी प्रमाण पत्र लेकर आना, जिसमें टेंथ ट्वेल्थ कैटेगरी यानी फॉर्म भरते समय जो भी डिटेल्स दिए हैं सभी चीज़ों को यहाँ पर फिजिकल के समय डॉक्यूमेंट मांगा जाता है। लेकिन फिजिकल में क्या होता है कि उस दिन हज़ार बारह सौ अभ्यर्थी रहते हैं तो अच्छे से वहाँ पर चेक नहीं किया जाता। जो भी आप डॉक्यूमेंट दीजिएगा सभी जमा ले लिया जाएगा।
चेक कब होगा? जब आप फिजिकल पास कर जाइएगा। अब जो फिजिकल पास वाले रहते हैं, जो फेल हो गया है तो उससे कोई मतलब ही नहीं, उसका तो मेरिट आना नहीं है। जो पास है एक हज़ार, मान लीजिए एक हज़ार फिजिकल दे रहे हैं तो एक हज़ार में से जो भी चार सौ, पाँच सौ पास है, उसी पास वाले का डॉक्यूमेंट चेक होता है। अब चेक करते समय सभी डॉक्यूमेंट को अच्छे से चेक किया जाता है और कुछ भी कमी रहेगा तो फिर आपको इससे संबंधित सूचना वेबसाइट पर दी जाती है कि आप ये डॉक्यूमेंट सब कुछ लेकर आइए। अगर आप नहीं लेकर के आते हैं तो आपको रिजेक्ट भी किया जा सकता है। इसी संबंधित यहाँ पर देखिएगा, अभी सी एस बी सी में इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाला पेंडिंग है और दूसरा मध्यनिषेध सिपाही का, जो कि विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार बाईस से संबंधित है। और यहाँ पर देखिएगा तो पीईटी पास अभ्यर्थियों को डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के क्रम में पाया गया कि बी सी बी सी। अब देखिए यहाँ पर ई डब्ल्यू एस से संबंधित भी नोटिस जारी किया गया और ख़ास करके जो बी सी बी सी वाले हैं तो बी सी बी सी वालों को क्या करना पड़ता है, एन सी एल प्रमाण पत्र देना पड़ता है, नॉन क्रीमी लेयर। सिर्फ आपको जाति प्रमाण पत्र से सरकारी नौकरी लेना है तो काम नहीं चलने वाला है। सरकारी नौकरी चाहिए तो एन सी एल चाहिए। अभी देखिए जब भी फॉर्म से रिलेटेड हम आप लोगों को वीडियो बना कर देते हैं दोस्तों, तो मेरा मोटिव यही रहता है कि आपके साथ कुछ भी दिक्कत ना हो, बाद में प्रॉब्लम ना आए। तो जब भी वैकेंसी आती है उस वीडियो को आप पूरा देख लीजिए, हम आप लोगों को सभी चीज़ों के बारे में अच्छे से क्लियर कर देते हैं। और आज से नहीं, पिछले पाँच साल से हम आप लोगों को हर एक जानकारी देते हैं, तो अच्छे से पता है कि कौन सी गलती नहीं करना है, कौन सी गलती अगर कर भी हो भी गया तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इन सभी चीज़ों से रिलेटेड आप लोगों को सभी चीज़ों के बारे में समय रहते सब कुछ बता देते हैं। आप नहीं देखते हैं, इसी कारण से यहाँ पर दिक्कत आपके साथ हुआ होगा। अब देखिए जो इसमें अभ्यर्थी है उसके साथ यहाँ पर दिक्कत हो सकता है। अब देखिए फाइनल सिलेक्शन से वंचित होना बहुत दिक्कत वाली बात है। तो जो बी सी बी सी वाले अभ्यर्थी उसको क्या करना पड़ता है, नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र एन सी एल देना पड़ता है। सिर्फ जाति प्रमाण पत्र से काम नहीं चलेगा, एन सी एल कैसे बनेगा, तो इसके लिए आपको जाति आवासीय आय तीनों बनेगा, फिर एन सी एल के लिए अप्लाई होता है। अभी बिहार एस एस सी में भी यही गलती आप कर दिए हैं, फॉर्म भरते इसमें बिना एन सी एल का फॉर्म फिलअप कर दिए हैं, तो फिर आपको बाद में वेरिफिकेशन में बहुत दिक्कत होगा, यानी सिलेक्शन से भी आप वंचित हो सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट सभी चीज़ों को लेकर सीरियस रहिए अगर आप तैयारी करते हैं सरकारी नौकरी लेना है तो। अब यहाँ पर होता क्या है दोस्तों की गाइडलाइंस है यहाँ पर 2017 का, इसमें कहा गया है कि नॉन क्रीमी लेयर यानी क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बार बार निर्गत नहीं किए जाएंगे, यानी बार बार नहीं बनाने की ज़रूरत है। और अगर आप कभी एक बार बनाए हैं तो उसी के आधार पर फॉर्म भर सकते हैं। और फॉर्म भर दीजिएगा, जब डीवी के लिए जाइएगा तो उसमें आपको एक घोषणा पत्र फॉर्म 18 का भी ये फिलअप करके देना है। अब अभ्यर्थी क्या किए हैं कि जो बी सी बी सी वाले हैं ये घोषणा पत्र तो दे दिए हैं, इस तरह का फॉर्मेट में होता है कि मैं जो भी आपका नाम है, पिता, थाना, राज्य बिहार।
और यहाँ पर शपथ पत्र दे दिए हैं। लेकिन ये शपथ पत्र से ही सिर्फ काम नहीं चलता, इसके लिए आपके पास एनसीएल कोई एक साल, दो साल, तीन साल पुराना भी है तो चलेगा, लेकिन आपको जमा करना पड़ेगा। तो अभ्यर्थी क्या किया, एनसीएल जमा ही नहीं किए हैं, सिर्फ घोषणा पत्र जमा किया। तो घोषणा पत्र जमा करने से काम नहीं चलने वाला, आपको एनसीएल भी देना पड़ेगा कि आप कभी न कभी एक साल, दो साल, तीन साल पहले बनाए हैं। अगर आप नहीं बनाए हैं तब तब क्या होगा, आपको कभी बना ही नहीं है तो स्पष्ट लिखा हुआ है कि आरक्षण का लाभ तभी मिलेगा जब आप ये सब प्रमाण पत्र दीजिएगा। अगर आप देने में सक्षम नहीं है तो फिर आपको जनरल कैटेगरी में भी रखा जा सकता है। ये सब सब कुछ सीएसबीसी पर डिपेंड है। तो इसी के बारे में कहा गया है, यहाँ पर गाइडलाइंस है। अब एनसीएल में देखिएगा तो गाइडलाइंस अठारह आठ लाख फैमिली का इनकम अधिक नहीं होना चाहिए, आठ लाख यहाँ पर है और फॉर्म अठारह का भी छाया प्रति इसमें संलग्न किया गया है। इस सूचना के माध्यम से कहना है कि भारत सरकार बिहार सरकार द्वारा निर्गत दिशा निर्देशों के अनुरूप क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र, शपथ पत्र, फॉर्म अठारह बी के साथ पूर्व का निर्गत प्रमाण पत्र की छाया प्रति संलग्न करते हुए केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती उन्नीस अक्टूबर से लेकर के उनतीस अक्टूबर यानी दस दिन का समय दिया गया है। कार्य दिवस में आपको जमा कर देना। अगर आप नहीं करते हैं तब क्या होगा, तो नहीं करते हैं तो आपकी अभ्यर्थिता पर पुनर्विचार करने हेतु परिषद बाध्य होगी। यानी दोस्तों आपको यहाँ पर कैंसिल भी किया जा सकता है। अगर आप नहीं डॉक्यूमेंट दीजिएगा फिर आपको जनरल में मान लीजिए रखा जाता है, जैसे दूसरे एग्जाम बिहार एसएससी अन्य परीक्षाओं में होता है, तो फिर जनरल में अगर आपको रखा जाएगा तो मार्क्स देखा जाएगा, मार्क्स नहीं आएगा तो फिर आप छँट भी सकते हैं। तो देखिए अब आप अगर एनसीएल जमा किए हैं नया वाला और यहाँ पर एनसीएल अगर आप दिए हुए हैं तो आप दिए हुए हैं तो दिक्कत नहीं है, ये उसके लिए नोटिस है स्पेशली जो सिर्फ ये घोषणा पत्र दिए हैं, लेकिन पुराना वाला एनसीएल जमा ही नहीं किया उसके लिए है। फिर भी अगर आपका मेरिट लिस्ट इसमें नाम आया है तो आप सीएसपीसी संपर्क भी कर सकते हैं। तो इस नोटिस का मूल सार ये है दोस्तों कि आपको एनसीएल प्रमाण पत्र जमा करना है। अगर आपके पास एक साल से अधिक पुराना है तो उस कंडीशन में घोषणा पत्र फॉर्म अठारह बी देना पड़ता है और ये घोषणा पत्र देने से ही सिर्फ काम नहीं चलेगा, ये एनसीएल भी आपको एक साल दो साल पुराना जो भी है देना पड़ेगा और ये भी चाहिए। अगर आप नया वाला एनसीएल दिए हैं तब आपको कोई दिक्कत नहीं है, ये वैकेंसी 2022 में आई थी और अगर आप 2022-23 जो भी दिए हैं एनसीएल तब आपको ये घोषणा पत्र उस समय मांगा ही नहीं जाता है। क्लियर हो गया। तो अभी आप इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो इस बात को अच्छे से ध्यान रखिएगा, सभी डॉक्यूमेंट अपना तैयार कर लीजिए, जब वेरिफिकेशन के लिए जाइएगा तो इन सभी चीज़ों पर ध्यान रखिएगा। और आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे ही देते हैं कि क्या करना है क्या नहीं सभी चीज़ों के बारे में, तो उसको आप सीरियसली देख करके ध्यान रखिए। दूसरा यहाँ पर देखिएगा ई डब्ल्यू एस से संबंधित है। ई डब्ल्यू एस वालों को कहा गया है कि यहाँ पर आपको वित्तीय वर्ष से संबंधित है, उस अनुसार आपका ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र देना है और इसी से संबंधित एक संशोधित पत्र है, ये उन्नीस अक्टूबर का है। तो यहाँ पर देखिएगा वर्ष 2022 में मध्य निषेध की छः सौ नवासी पदों पर वैकेंसी आई थी और 14 मई 2023 को एग्ज़ाम लिया गया था। फिर 10 जुलाई को रिजल्ट आया, 28 जुलाई को देखिएगा तो फिजिकल टेस्ट ये सब हुआ। और यहाँ पर सूचना में क्या हुआ था, टंकिया भूल पैरा सात के बी में सात में है, वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए मान्य अंकित हो गया, जिससे वित्तीय वर्ष 2021-22 आपको समझना है। तो यानी ई डब्ल्यू एस जो होना चाहिए 2021-22 का होना चाहिए। ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र देखिएगा तो इसमें क्या होता है कि एक साल पीछे का यहाँ पर क्या होता है कि फाइनेंशियल ईयर काउंट होता है। तो यहाँ पर डेट भी दे दिया गया आपके सहूलियत के लिए, एक अप्रैल 2021 के अनुसार से लेकर के इकतीस मार्च 2022 की अवधि में जो भी आपका इनकम है उस अनुसार आपको ई डब्ल्यू एस पत्र बनवा कर देना है। तो बी सी बी सी वालों की बात करें तो एन सी एल प्रमाण पत्र फॉर्म अठारह बी के बारे में देख लिए, जो कि शुरू में बताएं, और ये ई डब्ल्यू एस से संबंधित है। तो अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में है तो आपको यहाँ पर इसमें किए क्या है छात्र की नया वाला लेटेस्ट बना कर गए है, लेकिन लेटेस्ट नहीं चाहिए। इसमें फाइनेंशियल ईयर 2021-22 यानी एक अप्रैल 2021 से लेकर के इकतीस मार्च 2022 तक आपके परिवार का इनकम क्या है उस अनुसार आपको ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र देना है। तो यहाँ पर आपका जिसका भी रिजल्ट आया है तो इन सभी डॉक्यूमेंट को अपना दुरुस्त कर लीजिए। जो भी समय दिया गया है दस दिन का, ई डब्ल्यू एस संबंधित देखिएगा तो अट्ठाईस है और बाकी B C B C N C L वालों के लिए उनतीस तारीख तक है। ये नोटिस आप यहाँ पर प्रोविज़न डिपार्टमेंट टैब पर आइएगा तो उन्नीस अक्टूबर, अठारह अक्टूबर, सोलह अक्टूबर इस तरह से नोटिस है, इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। और दोस्तों आप सभी ये बताइए कि इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट के लिए आप में से कौन-कौन चाहते हैं कि इसका एग्जाम डेट संबंधित सूचना जल्द से जल्द वेबसाइट पर आ जाए। ये नहीं कि 2024 में फरवरी मार्च ना एग्जाम चला जाए, बहुत ज़्यादा डिले ना किया जाए, क्योंकि देखिएगा जितना जल्दी एग्जाम हो जाएगा और उससे भी ज़रूरी है कि यहाँ पर जो भी पेपर लीक ये सब चीज़ें से हैं उसका जांच जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाए, जो भी दोषी है उसको सख्त से सख्त सज़ा मिले। और बाकी यहाँ पर एग्जाम से संबंधित तो इसी साल लास्ट तक ले लिया जाए, आपके लिए भी बेहतर होगा। जल्द से जल्द एग्जाम होगा तभी तो रिजल्ट आएगा, फिजिकल दीजिएगा फिर आपका ज्वाइनिंग होगा। फाइनल है कि आपका जॉब होना चाहिए। और जो भी नोटिस है इसको आप अच्छे से समझ लिए।